आप सभी को मेरी नमस्ते और जय हिंद। मेरा नाम ABHAS SAINI है। Verbal Maths By Abhas Saini में आप सभी का स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तीन क्वेश्चन है मेरे पास, तीनों आपको करने हैं, ठीक है। समझाते हैं कैसे करने हैं। उससे पहले एक वार्म अप। मान लीजिए आप किसी चीज को डिवाइड कर रहे हो, इसका नाम है डिविडेंड। जिस चीज से डिवाइड कर रहे हो उसका नाम है डिवाइजर। यहां पे क्वोशेंट है और रिमाइंडर है। तो आप बोलोगे जो डिविडेंड आएगा वो डी क्यू प्लस आर, इसे बोला जाता है रिमाइंडर थ्योरम, वेरी इंपॉर्टेंट। अब सवाल देखो, सवाल क्या है? सवाल है सक्सेसिव डिवीजन किया जाता है ऑफ अ नंबर, किसी नंबर का पहले दो से डिवाइड करते हैं, तीन से, पांच से, सात से। दो से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर एक आता है, तीन से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर चार आता है, पांच से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर जीरो आता है, सात से करते हैं तो पांच आता है। तो बताओ सम ऑफ रिमाइंडर क्या होगा यदि सेम नंबर को मैं अगर डिवाइड कर रहा हूं सात से, पांच से, तीन से और दो से। तो आपने सबसे पहले क्या करा, आपने बोला देखो अगर मैं पहले दो से कर रहा हूं, यहां पे रिमाइंडर लिखूंगा एक चार जीरो फाइव, और यहां पे अगर मैं कर रहा हूं दो तीन पांच सात, तो आप मुझे बताओ कोई क्वोशेंट भी आएगा या नहीं आएगा? कोई ना कोई क्वोशेंट भी आएगा। तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे जब भी हम किसी चीज से डिवाइड करते हैं, जब ऐसे मैं डिवाइड करता हूं, मतलब यहां पे डिवाइजर है तो यहां पे जीरो पे कभी जाता है? नहीं जाता। हम कैलकुलेशन कम करने के लिए करते हैं, लेकिन सबसे छोटा क्वोशेंट क्या होता है? क्यू, क्यू बराबर जीरो होता है, जीरो नहीं होता, क्यू बराबर वन होता है सबसे छोटा क्वोशेंट। हम जीरो तब लेते हैं जब मेरे को कोई फॉर्मेट चेक करना है, फॉर्मेट। लेकिन अगर मेरे को पर्टिकुलर नंबर निकालना है तो मैं वन, सेफ साइड के लिए हमेशा वन ले लिया करो। इस पे मैंने अलग से भी वीडियो बना रखी है, अब तो हो गए चार साल जब वीडियो बनाई थी, तो उस टाइम पे बहुत सारे लोगों ने अपनी मिलियंस व्यू वाली वीडियो भी डिलीट कर दी थी। क्यों? क्योंकि सबने जीरो लेके कर रखा था। जीरो तब लेते हो आप जब एक फॉर्मेट पे बेस्ड क्वेश्चन है। अगर मैंने आपसे पूछ दिया लीस्ट नंबर बताओ तो क्यू वन लेना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा होता ही नहीं कि कोई भी नंबर जीरो पे जा रहा है, तो क्यू मिनिमम वन होना चाहिए। अब क्या कहना चाह रहा हूं मैं, समझो। जैसे मान लीजिए मैंने बोल दिया अब डी क्यू प्लस आर है, ये मेरा नंबर है, तो मैं यहां ले लूंगा सात इंटू एक प्लस पांच, यानी आ गया बारह। फिर बारह इंटू पांच क्यू ये ले लो, बारह इंटू पांच प्लस जीरो साठ आ गया। सिक्सटी इंटू थ्री प्लस चार आपने बोल दिया वन एट्टी फोर आ गया। और one eighty four into two, one eighty four into two plus one, यानी कि वो नंबर ये आ गया एक तरीके से, जो कि आपने बोल दिया आठ यानी कि नौ, और यहां पे आठ दूनी सोलह, थ्री, थ्री सिक्सटी नाइन।
यानी कि वो नंबर ही है। अब कोई बच्चा बोलेगा मैंने जीरो लेके कर दिया यहाँ पे, वो बोलेगा भाई मैंने तो जीरो लेके कर दिया, वो ठीक है बात आपकी, लेकिन आधे क्वेश्चनों में आंसर सही आएगा, आधों में नहीं आएगा। जब फॉर्मेट पे डिपेंड करेगा, फॉर्मेट पे डिपेंड करेगा तो ठीक आएगा, वरना नहीं आएगा। ये ध्यान रखना, जब पेपर देने चाहोगे तो समझ में आएगी बात कि क्या मैं कहना चाह रहा हूं। अब देखो, जैसे मान लो मैंने 369 लिख दिया, अब मैं इसको क्या कर रहा हूं, सक्सेसिवली डिवाइड कर रहा हूं, पहले सात से कर रहा हूं, फिर पांच से कर रहा हूं, फिर तीन से कर रहा हूं, फिर दो से। तो सब सात से करूंगा तो कितना आएगा, आप बोल रहे हो सात पंजे पैंतीस, उन्नीस, सात दूनी चौदह, यानी कि पांच है रिमाइंडर। पांच से कर दो पांच दाम दो है रिमाइंडर, तीन से कर दो तीन तिया एक है रिमाइंडर, दो से कर दो दो एकम दो बच गया रिमाइंडर, मतलब एक बच गया रिमाइंडर। तो आप जब इन सबको जोड़ोगे पांच सात आठ और नौ, यानी कि मेरा आंसर आ गया नाइन। इन सब रिमाइंडर को जोड़ना था। पॉइंट समझ रहे हैं आप, मेरी बात समझ रहे हैं नहीं समझ रहे? मैं सक्सेसिव लेके जा रहा हूं और मैं पीछे से स्टार्ट कर रहा हूं। आप सब बच्चों ने ये क्वेश्चन कर रखे होंगे, लेकिन कई बच्चे जीरो और वन में कंफ्यूज हो जाते हैं। आप सेफ साइड के लिए वन लेके चलेंगे। अगर सारे क्वेश्चन ठीक करना चाह रहे हो तो मिनिमम वन ले लो, और अगर आप इतना समझते हैं, वो आप समझाने के लिए टाइम ज्यादा चाहिए। वैसे आप ये इतना समझ लो कि जब फॉर्मेट पे डिपेंड करती है चीजें कि एक पर्टिकुलर नंबर का फॉर्मेट क्या है, तो आप जीरो ले सकते हो, आंसर ठीक आएगा। ठीक है, जैसे अगर मैं फॉर्मेट की बात कर रहा हूं, मैंने बोल दिया अगर मैं यहाँ पे अगर मैं जीरो ले लेता बाय चांस, ठीक है, लेट से मैं इसी क्वेश्चन को ले रहा हूं, मैंने बोल दिया, समझना बात को, जैसे आपने बोल दिया कि यहां पे आप क्या करो, ध्यान से देखो, यहां पे लास्ट लास्ट क्वेश्चन जीरो ले लो, यानी कि मैंने बोल दिया सात इंटू जीरो प्लस फाइव, यानी फाइव, कैलकुलेशन कम हो गई, पांच पंजे पच्चीस प्लस जीरो, फिर आपने बोल दिया पच्चीस दिया पिचहत्तर, सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन टू जा one fifty eight, one fifty nine. तो अगर मैं वन फिफ्टी नाइन ले लेता नंबर, यानी वन फिफ्टी नाइन, और यहां पर आप बोलते थे सात पांच तीन और दो, तो आप देखो पहले सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, पांच आ गया, फिर पांच से कर दिया आपने तो यहां पे कितना आ गया, पांच चौक बीस, दो आ गया, चार से कर दो तो एक, यहां पर एक आ गया, फिर एक कर दो तो एक, आंसर वही है क्योंकि फॉर्मेट पे डिपेंड कर रहा है। यानी मैंने बोल दिया आंसर मेरा अभी भी नौ है, चाहे मैं यहाँ पे लास्ट मतलब क्वेश्चन को जीरो लूं वन लूं, लेकिन जब आप यहां पे जीरो ले लेते हो तो कैलकुलेशन कम हो जाती है। बट पता है जीरो लेने का क्या है, आधे जब मान लो लीस्ट नंबर पूछ लिया होता ना मैंने कि लीस्ट नंबर बताओ, तो लीस्ट नंबर अगर आपने 159 दे दिया तो गलत है, लीस्ट नंबर है 369, 159 मार्क मत कर देना कभी लीस्ट नंबर पूछ ले कि ऐसा फॉर्मेट लीस्ट नंबर क्या है, वो गलत हो जाएगा। मेरी बात को ध्यान रखना आप, ठीक है। चले आगे, क्वेश्चन नंबर टू, आपने बोल दिया कि किसी नंबर को आप सक्सेसिवली दो से, तीन से और पांच से डिवाइड कर रहे हो, रिमाइंडर एक दो तीन आ रहा है। तो रिमाइंडर क्या आएगा अगर मैं तेरह को डिवाइड करूंगा सेम नंबर से, और इसने खुद ही दे दिया कि लास्ट क्वेश्चन वन ले लो, खुद ही बोल दिया, तो आप लिखोगे वही डी क्यू प्लस आर है ना, तो मैं क्यू को वन ले लूंगा, यहां से पीछे ऊपर चलेंगे तो पांच इंटू एक प्लस तीन यानी कि आठ, और यहां पे कितना लिखा है थ्री, आठ तीन चौबीस प्लस दो यानी कि छब्बीस, छब्बीस दूनी बावन और एक तिरपन। जैसे ही तिरपन को तेरह से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कितना आएगा एक। और देखो find the remainder when successively divide by three five seven, जब आप सक्सेसिवली डिवाइड कर रहे हो थ्री से, फाइव से, सेवन से, ठीक है, तो रिमाइंडर कितना आ रहा है, लीव्स रिमाइंडर, थोड़ा सा इधर कर दो, लीव्स रिमाइंडर टू वन और थ्री, ये कॉमा आना था, टू वन और थ्री, तो टू वन और थ्री, ठीक है। तो ला, और लास्ट क्वेश्चन अब की बारी दे दिया, ये देखो और मजे का क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन आपको दे दिया थ्री, यानी कि नीचे से शुरू करना है, लास्ट क्वेश्चन थ्री, यानी सात इंटू तीन प्लस थ्री, तो चौबीस आ गया, चौबीस इंटू पांच यानी एक सौ बीस प्लस एक, यानी आप यहां पे भी कह सकते हो चौबीस इंटू पांच एक सौ बीस, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस इंटू तीन प्लस दो, यानी कि यहां पे कितना आ गया दो बारह तीन थ्री सिक्सटी फाइव। सॉल्ट। शायद थोड़ा सा आपको ये वीडियो से पता चला होगा, ये जो छोटी वीडियो की वैल्यू है वो वही बच्चे समझ सकते हैं जो अभी पेपर देकर आ चुके हैं पहले, और या फिर जो पेपर देने जाएंगे उन्हें पता है कि कौन सी चीज काम आती है। वो दस दस घंटे की, एक एक घंटे की, दो दो घंटे की, तीन तीन घंटे की वीडियो आप देख लेते हो, मैं गलत नहीं बोल रहा बिल्कुल भी, लेकिन उसका अलग आउटपुट आता है, इन चीजों का अलग आउटपुट आता है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर आप चाहते हैं मैं इसी तरीके से और वीडियो देता रहूं तो कमेंट सेक्शन में बताना। एक क्वेश्चन और ले लो लगे हाथ, वो आप करके बताइए, ठीक है। मान लो एक नंबर है जिसको मैं सक्सेसिवली डिवाइड कर रहा हूं, ठीक है, तीन से, चार से, दो से, और मेरा रिमाइंडर आ रहा है, रिमाइंडर आ रहा है मेरा एक, दो और एक, ठीक है। तो मुझे बताओ सेकंड लीस्ट नंबर ऐसा कौन सा है जो इस चीज को फॉर्मेट कर, मतलब इस चीज के लिए वैलिड है, सेकंड लीस्ट नंबर, ठीक है। चलिए, आई होप के मजा आया होगा। Thank you so much, session dismissed, bye bye.